नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सभी का NIOS स्टूडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे लाइब्रेरी साइंस के उच्चतर माध्यमिक विषय की सूचना के स्तोत्र भाग तीन के बारे में। तो आइए हम शुरू करते हैं आज का विषय, सूचना के प्रलेखीय स्तोत्र। लिपिबद्ध स्तोत्र भौतिक स्वरूप के आधार पर निम्न समूह में बांटे जा सकते हैं। कागज आधारित प्रलेखीय स्तोत्र तथा अन्य माध्यम पर आधारित प्रलेखीय स्तोत्र। कागज आधारित प्रलेखीय स्तोत्र। कागज आधारित प्रलेखीय स्तोत्रों में प्रकाशित एवं अप्रकाशित दोनों प्रकार के स्तोत्र शामिल होते हैं। प्रकाशित स्तोत्र वे स्तोत्र हैं जो प्रकाशकों द्वारा अधिक संख्या में मुद्रित किए जाते हैं। ये सामान्यतः मूल्य पर उपलब्ध होते हैं तथा सार्वजनिक उपयोग के लिए मिलते हैं। अन्य माध्यम पर आधारित प्रलेखीय स्तोत्र। लिपिबद्ध स्तोत्र कई अन्य प्रारूपों में भी उपलब्ध होते हैं, यथा श्रव्य, श्रव्य दृश्य, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम, ऑप्टिकल माध्यम या सूक्ष्म रूप माइक्रोफॉर्म्स, ध्वनि या श्रव्य अंकन, ऑडियो रिकॉर्डिंग, श्रव्य ऑडियो कैसेट, श्रव्य टेप आदि। दृश्य प्रारूप, स्थिर स्टेप चित्र, स्लाइड, फिल्मी टेप्स, ट्रांसपेरेंसीज, दृश्य प्रारूप, चलचित्र, वीडियो टेप, फिल्में, वीडियो डिस्क आदि। कलाकृतियाँ एवं वास्तविक ग्लोब, उभारदार रिलीफ मॉडल्स आदि। इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के उदाहरण हैं मैग्नेटिक टेप, डिस्क, ड्रम आदि। ऑप्टिकल माध्यम के उदाहरण हैं CD ROM, DVD, DVD, Blu ray disc आदि। और सूक्ष्म रूप जिसे माइक्रोफॉर्म्स कहते हैं उसके उदाहरण हैं माइक्रोफिल्म्स, माइक्रोफिश आदि। ध्वनि अथवा श्रव्य अंकन। श्रव्य कैसेट एवं श्रव्य टेप प्रमुख साधन है। प्रकाशक अपनी मुद्रित पुस्तकों के साथ साथ अन्य माध्यमों से भी उपलब्ध करा रहे हैं, जैसे श्रव्य कैसेट, सीडी, MP3 CD एवं कैसेट। कुछ वेबसाइट पर श्रव्य पुस्तकें बिना शुल्क के आईपैड, MP3 प्लेयर व स्मार्टफोन पर डाउनलोड की सुविधा प्रदान करती हैं। कलाकृतियाँ एवं वास्तविक नमूने। कलाकृति मानव कौशल या कार्यों द्वारा हस्तशिल्प से बनी वस्तुएं ऐतिहासिक एवं पुरातत्व ज्ञान की रुचि के विषयों का समावेश हैं।
उदाहरण, कोई औजार, गुफा चित्रकारी आदि। रेलिया शब्द का प्रयोग ग्रंथालय विज्ञान एवं शिक्षा में वास्तविक जीवन की कुछ वस्तुओं को संकेत करने के लिए प्रयुक्त होता है। इलेक्ट्रॉनिक माध्यम। ऐसे माध्यम जिनमें उपभोक्ता द्वारा विषय वस्तु को अभिगमित करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक या विद्युत अभियांत्रिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। प्राथमिक इलेक्ट्रॉनिक माध्यम स्रोतों में वीडियो अंकन, श्रव्य अंकन, बहुमाध्यमी प्रस्तुतिकरण, सीडी रोम एवं ऑनलाइन प्रस्तुतिकरण है। चुंबकीय भंडार माध्यम, जिसको हम मैग्नेटिक स्टोरेज भी बोलते हैं। चुंबकीय भंडार व उपकरण चुंबकीय पदार्थ की परत वाली सतह पर डाटा का संग्रहण होता है। एनालॉग और डिजिटल मैग्नेटिक स्टोरेज मीडियम भी शामिल है। चुंबकीय माध्यम में श्रव्य एवं दृश्य वीडियो रिकॉर्डिंग शामिल है। रील से रील तक टेप्स, श्रव्य कैसेट टेप व दृश्य टेप का समावेश जिसमें चुंबकीय ध्वनि एवं चित्र शामिल है। प्रकाशीय भंडार माध्यम, वे माध्यम जिनमें विषय वस्तु को डिजिटल प्रारूप में रखा जाता है एवं विषय वस्तु को लेजर द्वारा लिख तथा पढ़ सकते हैं। इन माध्यमों में CD ROM, DVD, Blu ray disc एवं प्रथम दोनों प्रारूपों के सभी विविध रूप जैसे सीडीआर केवल पढ़ने के लिए, सीडीआरडब्ल्यू पुनः लिखने योग्य, डीवीडीआर, डीवीडीआरडब्ल्यू आदि। माइक्रोफॉर्म्स में पुस्तकें, समाचार पत्र, मानचित्र, फोटोग्राफ आदि शामिल हैं। माइक्रोफॉर्म्स में क्या होता है? माइक्रोफॉर्म्स या सूक्ष्म रूप में प्रलेखों के मूल पाठ या प्रतिरूप का आकार फोटोग्राफी के द्वारा अत्यंत लघु रूप मतलब बहुत छोटा कर दिया जाता है। तो बेलन के आकार रोल में लपेटी हुई फिल्म के स्वरूप को साधारण कैमरे में फिल्म के समान माइक्रोफिल्म कहते हैं। अप्रलेखीय स्रोत। सूचना के अप्रलेखीय स्रोत वे स्रोत हैं जो किसी भी रूप में लिपिबद्ध नहीं होते, जैसे मानव, संगठन, मुद्रित माध्यम से भिन्न जनसंचार माध्यम और इंटरनेट। मानव सूचना स्रोतों के रूप में मानव सूचनाओं के प्रमुख उपयोगी स्रोत विशेषज्ञों से आम व्यक्ति तक मानव वंचित सूचना की प्रकृति के आधार पर सूचना के महत्वपूर्ण स्रोत का कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए, दुर्घटना की स्थिति में जो लोग दुर्घटना स्थल पर उपस्थित होते हैं वे गवाह के लिए उपयोगी हो सकते हैं।
एक विशेषज्ञ की राय अत्यंत बहुमूल्य विशेषता जब कोई शोधकर्ता अनुसंधान कार्य करते हुए किसी ऐसी समस्या का सामना करता है जिसके लिए तुरंत समाधान की आवश्यकता होती है। संगठन भी सूचना का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। संगठन मतलब ऑर्गेनाइजेशन, जैसे कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी एक या आर एन डी इंस्टीट्यूशन, ये सारे संगठन के उदाहरण हैं। पुरातत्व, प्रकाशन गृह, शासकीय संस्थान आदि अपने विशिष्ट क्षेत्रों की गतिविधियों में प्रमाणिक, विश्वसनीय विश्वसनीय एवं समयोचित सूचना प्रदान करने वाले हैं। जनसंचार माध्यम, जिस माध्यम द्वारा जनसाधारण को समाचार एवं सूचना आदि पहुंचाई जाती है। जनसंचार माध्यम में प्रेस, समाचार पत्र, मैगजीन आदि आते हैं। रेडियो, टेलीविज़न भी शामिल हैं। टेलीविज़न का मुख्य लाभ उपभोक्ताओं को देखने सुनने की सुविधा प्रदान करता है। देश देश के विभिन्न क्षेत्रों में रेडियो स्टेशन स्थापित हैं। समाचार स्थानीय, क्षेत्रीय, राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय, मनोरंजन, संगीत, खेल व विभिन्न प्रकार के शैक्षणिक कार्यक्रमों का भी प्रसारण करता है। प्राइमरी बुक्स, कागज के आविष्कार से पूर्व चीनियों के पास सूचना को लिपिबद्ध करने के लिए विभिन्न माध्यम व तरीके अपनाए गए। गुफा की दीवारों या पत्थर, मिट्टी की टिक्कियाँ, धातु, शीशा, तांबा, पीतल और कांस, लिनन, लकड़ी के बोर्ड, मोम चढ़ी लकड़ी की पट्टियाँ, भोजपत्र, इन सब का इस्तेमाल करा गया। भारत में ताड़ के पत्तों का इस्तेमाल करा गया। प्राचीन हिंदू धार्मिक रचनाओं और वेद ग्रंथों को ताड़ के पत्तों पर लिखा गया। बहुत पहले ब्लॉक प्रिंटिंग विधि का उपयोग हुआ, जिसको हम डायमंड सूत्रा के नाम से जानते हैं। मुद्रण प्रेस के आविष्कार से पुस्तकों को शीघ्र व बहुसंख्या में मुद्रित करना संभव हुआ और सामान्य जन के लिए उपलब्ध कराया जा सकता है। त्वरित मुद्रण सबसे महत्वपूर्ण संचार माध्यम रहा बना है। मुद्रित पुस्तकों के लिए ग्रंथालयों में कई बदलाव आए और फिर सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में शोधकर्ताओं एवं वैज्ञानिकों के शोध परिणामों को पुस्तकों के रूप में प्रकाशित किए जाने लगा। शोध परिणामों को शीघ्रता से सब जगह पहुंचाने में सक्षम शोधार्थियों के लिए वरदान विविध पत्र पत्रिकाओं की उपलब्धता।
1800 ईस्वी में कई आविष्कार हुए, जैसे टंकण यंत्र, टेलीग्राफ एवं दूरभाषा से शीघ्र सूचना प्रसारण में सहायता हुई। दूरभाष एवं टेलीग्राफ का उपयोग करते हुए लंबी दूरी के संदेश तारों द्वारा त्वरित रूप से जाना संभव हुआ। इलेक्ट्रॉनिक्स का उपयोग अंतरिक्ष में से संकेत भेजने में, इलेक्ट्रॉनिक्स में विद्युत चुंबकीय तरंगों का उपयोग संकेतों को ले जाने के लिए अंतरिक्ष में प्रकाश की गति से प्रवाह करती हैं। जनसंचार माध्यम जैसे पत्रकारिता, दूरदर्शन, रेडियो, चलचित्र जो बहुत ज़्यादा संख्या तक पहुंचाने वाले बने। सन 1811 में फेडरिक कोइनिंग नामक जर्मन ने मुद्रण प्रेस को शक्ति देने के लिए भाप इंजन का प्रयोग किया। इसके बाद इंटरनेट एवं वर्ल्ड वाइड वेब का आविर्भाव हुआ। बीसवीं शताब्दी में कंप्यूटर एवं संचार तकनीक की उन्नति से इलेक्ट्रॉनिक सूचना स्रोत, डिजिटल अथवा इलेक्ट्रॉनिक ग्रंथालय, इंटरनेट और वेब का प्रादुर्भाव हुआ। इंटरनेट कंप्यूटर नेटवर्क के अंदर परस्पर जुड़ाव की वैश्विक व्यवस्था करोड़ों उपयोगकर्ताओं को सेवा प्रदान करता है। इंटरनेट का उद्गम 1960 में अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा कंप्यूटर नेटवर्क वाली परियोजना अर्पानेट के द्वारा हुआ। तो शिक्षार्थियों, इस सेशन में आपने देखा प्राइमरी बुक्स और समय के साथ साथ कैसे जनसंचार माध्यम का विकास होता गया और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस सेशन में कई बातें सीखी होंगी। धन्यवाद।